देशना पहाड वस्तारों मा बर्फ वर्षा थाईचे, जमू कश्मीर मा लगुल मर्ग मा बे नीच जटली बरफ नी चादर पतराईचे, हिम वर्षा बाद गुल मर्ग मा लगुतम तापमान माइनस एक डिगरी नों थाईउचे, बरफ वर्षा थी कुपवाडा थी तंग ध पुन्च नी पीर पन्जाल रेंज नी आसपास बरफ वर्षा नों थाईचे। पूंच नी पीर पंजाल रेंज नी आसपास बरफ वर्शा थाई छे पूंच नी पीर पंजाल रेंज नी आसपास बरफ वर्शा थाई छे पीम मोदी कॉप 28 मा भागलेवा दूबई पहुचिया छे वर्ल्ड क्लाइमेट एक्शन समिट मा भागलेवा पीम मोदी दूबई पहुचिया छे दूबई मा भारतिय समुदाई पीम मोदी नूँ खास स्वागत कर्यू हतू भारत माता की जय वंदे मात्रम ना नारा लगाव्या हता भारतिय समुदाई ना स्वागत थी पीम मोदी भावुक थाया हता तेमनों उच्छा आपडा मजबूत सबंदोनों साक्षी छे तेउ निवदन पीम मोदी आप यहतू पृत्वी ने एक वधू सारो ग्रह बनवा माटे समिट मा चर्चा करवा मा आवशे क्लाइमेट चेंज जेवा मुदाऊ आज समिट माटे सवती महत्वना चे मोदी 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 Iím ऐसमिए मोदी मोदी होवा मोदी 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 करण थापना है तरती मादत को महत दॉट निवाद Becca बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत इंस्पारिंग इंस्पारिंग मोमेंट था, बहुत मोटिवेटिंग मोमेंट था, उनको देखके हमें बहुत अच्छा लगा, हम सुडेंस को स्पेशली। हमें मोटिजी से मिलने मिला, हमने दूर से उनको क्लिक किया, लेकिन बहुत अच्छा ये था, एक लाइफ में किसी को एक प्रिविलेज मिलना, ये बहुत बड़ी बात होती है, किसी के लिए भी। से रह रहे हैं, लेकिन फिर भी ऐसा लगा कि अपना कोई इस देश में आया है, और मोदी जी जिसे जितना उनका प्रशंसा की जाए, उतना कम है। मोदी जी यहां पर आये और हम लोगों को उन्होंने आके बोला कि आप पुना से है क्या, क्योंकि हम लोगे इतना पगडी वगेरा पहन के आये थे उनके वेलकम के लिए, तो ये स्पेशली हम सब लोग महाराष्ट्रा से है, हम लोग सब यहां दुबाय में बीस साल से रह है, और हमें बहुत अच्छा लगा कि मोदी जी आया, उन्होंने हम सब से हाथ मिलाया, और हमें बहुत खुशी हुई उनसे मिलके. मोदी जी को देख के हमको इतनी प्रसन्नता हुई है, कि आज का दिन हम लोग अमारे जिन्दगी में कभी भी भूल नहीं सकते, और मोदी जैसे जो लीडर है, उनकी देश को नहीं, पूरे जग को जरुरत है, और आज जो यहां वो आए है. अन्जु अने सीमा, इवा बे नाम, जेना माटे हैं कहिए कि दरेख भारतिये सामबलाया हशेतों कदाच अतिशयोक्ति नहीं कहवाए, कारण कि समाचार माध्यम होती लई सोशियल मीडिया प्लैटफर्म बधेज अब बन्ने महिलाओना नामनी घणास लामबा समय दी चर् संदेश विशेश माँ बात आज ये अन्जु नी करवी से, जे फरी एक वार चर्चान आई रणे से कारण के भारत पाची आवी से, त्यारे श्रू अन्जु ने पाकिस्तान माँ कोई पस्तावो था हो त्यां जैने, के पछी हैना पाच्छा आवानू कारण का एक बिजू सब्सक्राइब देखाए रही लिया महिला जिने सव कोई उरकता है जिकायम थी चर्चा मा रही शेए अम महिलानू नाम छे अन्जु पुलावी तेनी यही मोटी दुविधारक है कानके जारे आ महिला भारतमाहां हथी त्याने तेनू नाम हतु अन्जु जे बाढ्दी, पावार मां पती यह जाये शें यही習 प्रेमी नी प्रेमीने पांभा पता ना पती, संतानों ने छोडीने ते पहुची जाये शे बीजा देश मा उनीं बीजो देश इतले पाकिस्तान अंजु पाकिस्तान मा पहुचीने धर्मपरिवर्द्न करे शे आने त्या नस्रुल्ला нामनी व्यक्ति साथ हे लगन करी ले शे अंजु है पाकिस्तान मां वसीने दर्म परिवर्टन करिऊ अने त्यां तेने नबु बाबतों पर चर्चा तेज बनी छे अंजो पाकिस्तान थी परत परी तो शू तेनो त्यांती मोह भंग थायो शे तेने पोतानी भूलनो पस्तावो थायलो शे तेहवे परी पोताना पहला पती पासे जवा मागे शे आवा सवाल लोको ना मनमा उठाया शे तो पाकिस्तान मा तेना परत्या चाल गुजार्वा मा आवे हशे, नस्रुलाही तेने दगों आपे हशे, तेवा तर्क वितर्क पढ़ करवा मा आवे रहा शे पाकिस्तान ती परत आववाना कारणों पुछा था अंजुए मात्र एकट जवाब आपे हुँ, तेने कोई तकलीफ ना थी, ते खुब खुश चे अंजुए पोतानों चेहरों छुपावानों प्रयास करे हुँ तो, अने तेने जे जवाब आपे हुँ, तेना पर्थी स्पर्ष्ट रिते अंदाजों लगा वो मुश्केल छे ते साचेश पाकिस्तान मा खुश चे के पची ते कोई दबान ने कारने आज जवाबा आपे रही शे फोताना संतानों ने मरवा परत परी हुवानों जवाब परत आवेली पातिमा उर फे अंजुए आपे हुशे महत्वन उष्टे के अंजु जयरे बागा बॉर्डर पहुंची हती त्यारे तेनों पती नसरुल्ला पन तेनी जोड़े हतो जे बाद आईबी औने पंजाब पोलिस पूछ पर रश्माटे अंजु ने लए गए हती अंजुना परत आववाने लए ते जासुज होवानी पन शंका व्यक्त करवा मा आवी हती अंजुने पुछवा मा आवी हो के तेने पाकस्ताननी सेना साथे कोई संबंद छे ते सेना मा कोई ने ओडखे छे तो तेने जवाब आपयो हतो के तेने सेना मा कोई ओडखतो नथी पाकस्तान सरकार तरह थी के सेना तरह थी कोई संपर्क करवा मा आवी हो हतो जेनों जवाब अंजुए आपता कईउ हतू के तैनों कोई संपर्क करायो नथी अंजुने भारत आववानू कारन फुच्वा माविव जया तेने कहुँ ते पुर्वपती साथे छुटा छेडा लेशे अने पोताना संतानोंने परत लेई जेशे पाकिस्तान मा नसरुल्ला साथे लगने करया शे तेना कोई पूरावा शे जेना जवाब पर अंजुए कहुँ के तेने मुस्लिम धर्म अंगी कार करयो शे परन्तु निकाह करयाना कोई दस्तावेज न थी जेने लेने इंटेलिजन्स बिरो अने पंजाब पोलिसे तेनी सगन पूछ परज करी हती पुर्वा पती अर्विन ने छुटा चेड़ा अपमाटे अने पोताना संतानोंने पाकिस्तान पर अतले जवाबाटे ते भारत आवी होवानों जवाब अन्जु ए आईबी अने पंजाब पोलिस ने आपे उशे दिल्ले अर्पोर्थी मद्रप्रदेशी ना ग्वाली अर्जता पहला अन्जु ए मीडिया समक्षी कई पन कहवानों टारी होतु पातिमा उर्पे अन्जु ज़ए पाकिस्तान थी भारत आवानी हती त्यारे तने एक वीडियो बनावे होतो जब वीडियो मा थे पाकिस्तान मा खुब खुश हती ते वो दावो करेश है हैं वहात ही एक्षे इसलोब साथ कु एंट इंसान हैं सभी बहुत ही तिर मतलब प्यार से और क menor अवाजी गरते हैं मतलब ही नहीं सोचते है कि हमारे घर के हैं तो पर ऐसा फील्ड जहां भी हम गए बाहर गए कहीं पर पी गए तो बहुत अच्छा मेहमान नवाजी किया जैसे हम फैम्ली मेंबर हो इस तरीके से और यहां के लोग भी सारे बाहर भी गए तो बहुत अच्छे से ट्रीट किया हम चे और उच्छा लगा है तमें हाल जे वीडियो सांब्लिओ तेमा अंजू पोते खुश होवानों दावो करे शे विखारिस्तान देश मा तेनी महमान गती करवा मावी शे तेवुते वीडियो मा रटन करी रही शे भारत आपवानी हती तेना आगला देव से अंजू ए आ वीडियो सोश्य मीडिया मा शेर करें हती खुब खुश होवाना दावा करती अंजूना चहराना हाव भारत मा आवी ने खुब अलग जुवा मले हता अंजू तेना पती अर्विंद अने बेबाल को साथे राजस्तान ना भिवंडी मा रहती हती बन्ने रोको खांगी कंप्री मा नौकरी करता हता अंज बाद ते पाकिस्तान भागी गई हती अंजू गुप तरी ते पाकिस्तान पहुंची हती अंजू थी तेनो पुर्वा पती अर्विंद खुब ज नाराज शे अन्ने तेने इस पश्टरी ते पहले थी कहे लूँशे कि ते पोताना संतानों नो एक लोग उचेर कर शे बीज अगर देखो जब माबाप है तो माबाप अगर पहुंची है तो आज से आभी सकती है और निकाल भी सकती है जो आले कोई चूर को तो कोई पकड़ नहीं सकता है और जो सही होता है वो चोड़ी में आ जाता है तो अगर रात में अगर मिलके ने चली है तो बता नहीं सकती है दिवासें पर घाउं के अंदर गुसनी सकती हो पाकस्तान थी परत परेली पातिमा उर्फे अन्जू भारत परत फरी शे तेने लईने हजी पन असमंजस्ता शे तेने भारत मां स्पष्ट रिते पोतानू आववानू कारण लोको समक्ष रजू कर्यू नथी अन्जूनी भुमिका पहले थी शंकास्पद रही शे त्यारे पुर्वपती जोडे छुटा छेडा लेवा अने बालकोने परत लेजवानू कारण किकलू साचू शे ते उन्डी तपास नो विशे शे हाल तो पुर्वपती तेनू नाम लेवा तयार नथी वियर पक्षिना लोकोए पन संबंधो तोड़ी दिधा शे परिस्थिती एशे के भारत मा अन्जूने कोई आशुरो आपवा तयार नथी स्पेशल रिपोर्ट संधेशनी अज़ार मा अगलवाद करियेत उत्तरप्रदेश नीजें अयोतिया नीशें थाइलेंड मा पण हवे अयोतिया आवेलू शे आस्तणनो नाम मात्र अयोतिया जना थी परन्तु अहीना राजाओना नाम ने पण रामनो बिरुदाफवामा आविवा तो थाइलेंड ना आयु आपने आपना पुर्वजो अस्तित्व औने परंपराओने भुली शक्या ना थी आटला वडशो पची पन अपने थाइलेंड ने भारतमा श्री रामने मानिये शिये अने तेनी पूजा करिये शिये अहीना राजाय आ शहर मां केटलाक हिंदु मंदीरों पन बनाव्या शे आयुथया थी 35 किलोमेटर दूर बगवान विश्णु ब्रह्मा और बगवान शंकर नु मंदीर आवेलुशनु आज जब यहां पर थाइलेंड में आते हैं मेंकों के इस आयुथया स्थल पर आकरके महां वा नाम के इन मंदीरों को देखते हैं तो मैं लगता है कि हिंदू भारत की भूमी तो शुरू से वसुदेव कुटमबकम के अवडाना पर काम करती है जिसने पूरी दर्ती को अपना पूरी दर्ती को एक माना है मैं इसलिए आया हूँ जब मैं बैंकों के था तो पता चला कि यहां पर भी एक आयोद्या है तो मैं यह सोच रहा था कि यह एक आयोद्या और उस आयोद्या में क्या फरक है यह देखना है मुझे और इस आयोद्या को डवलप हुए सिर्फ 200 साल हुए हैं लेकिन इस से यह भारत की आयोद्या जो है हजारों साल पुराणी है असली आयोद्या वही है लेकिन यह भी एक आयोद्या है लेकिन इस करण से जो यहां के राजा है वो राम को मानते हैं ऐसा मैंने सुना है यह हिस्ट्री है और वो अपना नाम राम रखते है